Bachi Hui oon से हमने सुंदर सा scarf बना लिया। किस तरीके से बनाया है इसकी वीडियो शुरू करेंगे। सिंपल से तेरह फंदे हमने डाल लिए हैं, थर्टीन फंदे। पहला फंदा बिना बिने हुए निकाल लेंगे, धागा आगे करेंगे, पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बिन लेंगे। पहला फंदा दोनों तरफ से बिना बिने हुए निकालेंगे, बाकी फंदों को दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बिन लेंगे। ग्यारह इंच पट्टी हमने बना ली है। अब ये तेरह फंदे हैं, पांच फंदे हम बिन लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे बिन लिए। यहाँ पर एक फंदा हम बढ़ाएंगे। फंदा आप किसी भी तरीके से बढ़ा सकते हैं। हमने नीचे से ले लिया है, यहाँ पर एक फंदा बढ़ गया है। धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो। धागा आगे कर लेंगे, एक फंदा यहाँ पर फिर बढ़ाएंगे, एक फंदा बढ़ा लिया है। दो, तीन, चार, पाँच और छः, छः फंदे हमारे ये हैं। यहाँ पर एक फंदा लास्ट से पहले वाले में एक फंदा यहाँ पर बढ़ाएंगे। एक सिलाई में तीन फंदे हमने ये बढ़ा दिए। एक फंदा, पांच फंदे बिनने के बाद एक फंदा यहाँ पे बढ़ाया, फिर दो फंदे सीधे, फिर एक फंदा बढ़ाया, फिर एक फंदा लास्ट में बढ़ा दिया। उल्टी लाइन में कोई फंदे नहीं बढ़ाने हैं। यहाँ पर हम ऊन चेंज करेंगे। अब यहाँ से दो कलर से बिनेंगे, चार लाइन एक कलर से और चार लाइन एक कलर से। पहला फंदा बिना बिने हुए निकाल लिया। अब यहाँ से दूसरा ऊन लगा रहे हैं।
ये धागे को भी इसी में दबा देंगे। इस लाइन में हमें कोई भी फंदे नहीं बढ़ाने हैं। अब ये उल्टी सिलाई पूरी हो गई है। पहला फंदा बिना बिने हुए निकाल देंगे। पहली लाइन में हमने पांच फंदे बिने थे, एक फंदा बढ़ गया था। अब ये छह फंदे बिनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः फंदे बिनने के बाद एक फंदा यहाँ पे बढ़ा लेंगे। फंदा आप लोग किसी भी तरीके से बढ़ा सकते हैं। धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, धागा आगे करेंगे, एक फंदा यहाँ पे फिर बढ़ा लेंगे। एक फंदा हमने फिर बढ़ा लिया, एक फंदा लास्ट में बढ़ा लेंगे। यहाँ पर एक फंदे के दो भी कर सकते हैं, किसी तरीके से फंदे बढ़ा सकते हैं। एक बार पीछे से ले लिया, एक बार आगे से ले लिया, लास्ट का फंदा बिन लिया। अब इस सिलाई में कोई भी फंदे हमको नहीं बढ़ाने हैं। पहला फंदा बिना बिने हुए निकाल लेंगे, बाकी पूरी सिलाई उल्टी बिनेंगे। दोनों साइड से उल्टा उल्टा बिनना है, सिर्फ बीच में दो फंदे सीधे बिनने हैं। पहला फंदा बिना बिने हुए निकाल लिया। फिर इसी तरीके से पहली सिलाई में पांच फंदे बिने थे, दूसरी में छः, अब हम सात फंदे बिनेंगे। ये फंदे हमारे बढ़ते जाएंगे। तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात फंदे हो गए। पहली लाइन में पांच बिने थे, फिर दूसरी में छः, तीसरी में अब ये सात हो गए। अब ये दो फंदे बीच के सीधे ही बिने जाएंगे। उल्टी साइड से उल्टे बिनेंगे, सीधी साइड से दो फंदे सीधे बिनेंगे। यहाँ पर एक फंदा बढ़ा लेंगे, एक फंदे के दो कर लिए, एक फंदा यहाँ बढ़ाएंगे, दो फंदे सीधे, एक फंदा यहाँ पर बढ़ाएंगे।
एक फंदा लास्ट में। एक सिलाई में तीन फंदे बढ़ेंगे और एक सिलाई में कोई भी फंदा हम नहीं बढ़ाएंगे। यहाँ पर फिर एक फंदे के दो कर ले। इसी तरीके से हम इसे ऊपर को बिन लेंगे। फिर हम आपको बताएंगे कि फंदे पूरे होने के बाद हमें क्या करना है। चार सिलाई हमने ये इस ऊन से बिन लिया है। अब चार सिलाई दूसरे ऊन से बिनेंगे। अब इस ऊन से बिनेंगे, बिनेंगे उसी तरीके से जिस तरीके से इस ऊन से बिने चार लाइन, उसी तरीके से इस ऊन से बिनेंगे। फिर चार लाइन बिनने के बाद फिर इस ऊन से चार लाइन बिनेंगे। इस तरीके से हमने इसमें फंदे बढ़ा लिए। अब हम इसको नाप के दिखाते हैं। जहाँ से हमने फंदे बढ़ाए वहाँ से ऊपर तक हमने साढ़े दस इंच बिन लिया है। साढ़े दस इंच तक हमने फंदे बढ़ा लिए हैं। अब जिस तरीके से हमने नीचे से एक सिलाई में तीन फंदे बढ़ाए, एक यहाँ पे बढ़ाया, एक यहाँ पे बढ़ाया और एक यहाँ पे बढ़ाया। अब सेम उसी तरीके से ये फंदों को हम घटाएंगे। एक यहाँ पर घटाएंगे जहाँ पर दो फंदे सीधे हैं उसके इधर ये दो फंदे ले लिए, एक दो, दो का एक कर लिया। अभी तक यहाँ पर हम फंदा बढ़ा रहे थे। अब दो फंदे सीधे बिन लेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, फिर दो फंदे ले लिए, दो का एक कर लिया, यानी कि दो फंदे हमने यहाँ पे घटा लिए हैं। एक फंदा यहाँ पे घटा लिया है, फिर दो फंदे सीधे, एक फंदा यहाँ पर घटा लिया, एक फंदा लास्ट में घटाएंगे। जिस तरीके से एक सिलाई में हमने तीन फंदे बढ़ाए थे उसी तरीके से एक सिलाई में तीन फंदे हम घटा देंगे। पूरी सिलाई में हमारे 135 फंदे हैं, 135 फंदे। 135 फंदे होने के बाद अब हम तीन फंदे घटा रहे हैं। एक यहाँ पर घटा लिया, एक यहाँ पर घटा लिया, एक लास्ट में घटाएंगे। अब हमारे सिर्फ तीन फंदे बचे हैं। अब ये दो फंदे हम ले लेंगे साथ, दो का एक कर लिया, लास्ट के फंदे को बीन लेंगे।
पूरी सिलाई हमने बिन ली है, एक सिलाई में तीन फंदे घटा लिए। अब उल्टी सिलाई उल्टी उल्टी बिनेंगे। पहला फंदा बिना बिने हुए निकाल लिया। अब यहाँ से हमने ऊन को चेंज करना है। चार सिलाई इस ऊन से बिन लिया है, चार सिलाई इस ऊन से बिनेंगे। बिनना सेम जिस तरीके से नीचे से बिन रहे हैं उसी तरीके से बिनना है। सिर्फ अभी तक हम फंदे बढ़ा रहे थे, अब फंदों को घटा देंगे। उल्टी लाइन पूरी उल्टी उल्टी बिन लेंगे। सीधी लाइन में फिर उसी तरीके से जो बीच में सीधे फंदे हैं उसके एक फंदा यहाँ पर घटा देंगे, एक फंदा इधर घटा देंगे, एक फंदा लास्ट में घटाएंगे। फिर उल्टी सिलाई में कोई फंदे नहीं घटाएंगे, सीधी सिलाई में फिर तीन फंदे घटा देंगे सीधी साइड। टोपी हमने यहाँ से फंदे बढ़ाए पूरे यहाँ तक, जितनी लंबाई इसकी की सेम उतनी ही लंबाई हमने फंदे घटाते हुए बना ली है। अब यहाँ पर तेरह फंदे हमारे बचे हैं इस तरीके से। ये आगे की साइड और ये पीछे की साइड, पीछे की साइड पूरा काइट लुक में आएगा। अब ये तेरह फंदे बचे हैं। जिस तरीके से तेरह फंदों की हमने ये ग्यारह इंच लंबी पट्टी बनाई, सेम इसी तरीके से इधर भी बना लेंगे। ऊपर को दो कलर से बिना, नीचे को सिंगल कलर से बिनेंगे। दोनों पट्टी हमने बराबर बना ली है। अब ये फंदों को हम बंद कर देंगे। दो फंदे बिन लिए, पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे के ऊपर से ले लेंगे। ऊन को हम कट कर लेंगे।
पूरे फंदे हमने बंद कर लिए। इसको क्रूसिया से हम इसमें इस तरीके से दबा देंगे। टोपी हमने पूरी बना ली है। अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें। नए नए डिज़ाइनों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।